नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? जब आप कोई एक पर्टिकुलर चीज़ को Manifest ना कर पा रहे हो, बहुत टाइम से आप उसे Manifest करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो Manifest नहीं हो रही है, या फिर कुछ चीज़ें हैं, कोई एक चीज़ भी हो सकती है, कुछ ज़्यादा चीज़ें भी हो सकती हैं, लेकिन वो कुछ पर्टिकुलर चीज़ें हैं जो आपसे Manifest नहीं हो रही हैं, तो ऐसा क्या किया जाए कि वो तुरंत ही Manifest हो जाए? जी हाँ, जिस चीज़ को आप बहुत टाइम से Manifest करने की कोशिश कर रहे हैं, अगर ये चीज़ें आप करते हैं तो तुरंत ही आप उन्हें Manifest होता हुआ भी देख सकते हैं। सिर्फ आपको करना क्या है, जिस भी चीज़ को आप अभी Manifest कर रहे हैं और वो Manifest नहीं हो पा रही है, आपको रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, तो आज से ही डिसाइड करें कि कमिंग 21 डेज तक मुझे इसके बारे में नहीं सोचना है, मुझे Manifest नहीं करना है। देखिए, सोचना से हम ऐसा ले लेते हैं इसे कि अरे मुझे सोचना ही नहीं है, हम रोबोट नहीं हैं। अब जिस चीज़ को हम इतने टाइम से Manifest करने की कोशिश कर रहे थे, उसके थॉट्स आएँगे, उसके विचार आएँगे, हम उसके बारे में सोचेंगे भी, हमारे दिमाग में ख्याल भी आएगा, उसके रिजल्ट से जुड़ा हुआ भी ख्याल आएगा। कोई बात नहीं, हमें बस ये करना है, फिलहाल उसके ऊपर कोई मेथड नहीं करना है, फिलहाल उस चीज़ के ऊपर ध्यान ही नहीं लेके जाना है। ध्यान जाता है, माइंड को डाइवर्ट करना है, ध्यान जाता है, ध्यान को शिफ्ट करना है। माइंड को डाइवर्ट करने के लिए आप अपना कोई भी पर्सनल तरीका अपना सकते हैं। फ्रेंड्स के साथ बाहर जाना, अपनी कोई नई एक्टिविटी शामिल कर लेना, अपने स्केड्यूल को चेंज कर लेना, अपना डेली रूटीन में कुछ ऐसी चीज़ों को ऐड कर लेना जहाँ पर आपका जो माइंड है अब वो डाइवर्ट होना शुरू हो जाए। बार बार माइंड वहाँ पर जाता है, बार बार आपको शिफ्ट करना है, बार बार डाइवर्ट करना है। कुछ दिन की प्रैक्टिस के बाद ही आप देखेंगे आपके लिए इजी हो गया डाइवर्ट करना, और एक टाइम के बाद में वहाँ पर ज़्यादा ध्यान आपका जाएगा भी नहीं। ठीक है, 21 डेज तक इसे पूरी तरीके से ड्रॉप करें। अब जब आपके 21 डेज ये कंप्लीट हो जाए कि आपने छोड़ दिया है यार, अब आप इजी हो गए हो, अब आप अपना ख्याल रखते हो, अब आप अपने फ्रेंड्स के साथ बाहर जाते हो, या फिर आपने जो भी तरीका डाइवर्ट करने का लगाया हुआ है अभी अपने ऊपर, कोई स्किल सीख सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, तो वो जो तरीका है वो आप अभी करते करते 21 डेज तक आ चुके हो। उसके बाद जो भी तरीके हैं आपके उन्हें कंटिन्यू रखिए। आप जो भी आपकी मैनिफेस्टेशन है, जो भी वो पर्टिकुलर चीज़ है, उसको ऐसा बना दीजिए कि बिल्कुल छोटी सी चीज़ है, यूनिवर्स के लिए तो ये कुछ है ही नहीं, मेरे लिए भी कुछ नहीं है, मेरे माइंड के लिए तो एक्चुअली कुछ है ही नहीं, मुझे इतना बड़ा इसको सोचना ही नहीं है। उससे जुड़ करके जितनी भी नेगेटिव बातें हैं, नेगेटिव बिलीफ्स हैं, आपकी नेगेटिव फीलिंग है, उसको भी हटाते जाइए। अब ये देखिए कि अब इस मैनिफेस्टेशन को छोटा बना के कौन सी ऐसी पॉजिटिव बातें हैं, ग्रेटफुल होना है, पॉजिटिव हो जाना है उस बात को लेकर के, वो आप क्या-क्या उसके अंदर डाल सकते हो, बस उतना करिए।
अब इसके साथ अगर आप कोई राइटिंग मेथड करना चाहते हो, एफर्मेशंस देना चाहते हो, सारी नेगेटिविटी को, नेगेटिव बिलीव्स को, डाउट्स को, डर को, सारी चीज़ों को अगर हटाते हो आप और 21 डेज़ का गैप लेकर के अपने आप को वापस वहाँ पर खड़ा करते हो कि नहीं यार अब मैं Manifest करने के लिए रेडी हूँ, तो क्या होगा, आप एक नई एनर्जी डालोगे उसके अंदर और उस मैनिफेस्टेशन को, क्योंकि आपने छोटा बना दिया होगा, उससे जुड़ करके जितनी भी नेगेटिविटी है उसको हटा करके जितनी भी पॉजिटिविटी है उसको डालना आप स्टार्ट करोगे। आप देखोगे कि आप बहुत तेज़ी से उसी चीज़ को Manifest कर पा रहे हो जो बहुत टाइम से आप नहीं कर पा रहे थे। और ये बहुत आसान हो जाएगा आपके लिए क्योंकि आपने उसी चीज़ को बहुत डिफिकल्ट बनाया हुआ था। बहुत सारे लोग इस तरीके के कमेंट्स लिखते हैं, बात करते हैं कि हम पिछले एक महीने से, दो महीने से, छः महीने से, तीन साल से, चार साल से, छः साल से Manifest कर रहे हैं। तो आपको ये समझना है, आपने उस चीज़ को बहुत बड़ा बनाया हुआ है, हवा बना रखा है, वो चीज़ पता ही नहीं क्या ही है। तो आप उस चीज़ को अगर इतना बड़ा नहीं बनाएंगे, थोड़ा ईजी रखेंगे और इतना ज़्यादा उसको पकड़ करके नहीं चलेंगे। आप दूसरी, तीसरी, चौथी चीज़ें भी ऐड करते जाएं अपनी लाइफ में। आप ये भी Manifest कर सकते हो, वो भी Manifest कर सकते हो, वो भी कर सकते हो। इससे क्या है, आपका माइंड भी डाइवर्ट होगा, आपके लाइफ में और भी बहुत सारे रास्ते आप खुलने का चांस दोगे, अपने माइंड को बहुत सारी जगह अलग-अलग भी लगा पाओगे। ये भी देखोगे कि मेरी लाइफ के लिए ये भी इंपॉर्टेंट है, मेरी लाइफ के लिए ये भी इंपॉर्टेंट है, मेरी लाइफ के लिए भी इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है, हम दो तीन चीज़ें पकड़ करके ना एकदम उसके अंदर इतने ज़्यादा डेस्परेट हो जाते हैं कि डेस्परेशन वाली एनर्जी डालने के बाद हमारे हाथ सिर्फ फेलियर लगता है और हम सोचते हैं कि हम तो पूरी की पूरी मेहनत कर रहे हैं, हम पॉजिटिव हैं, हम एफर्मेशंस दे रहे हैं, हम Law of Attraction use कर रहे हैं, हम तरह-तरह के मेथड कर रहे हैं, पर हमें तो कोई रिजल्ट ही नहीं आ रहा। आप ये देखो, वो सारे मेथड के अलावा आप एक एनर्जी है जो डाल रहे हो, एक तो उसको बहुत बड़ा बना करके आपने डेस्पिरेशन से भरी हुई एनर्जी को वहाँ पर डाल दिया है, और जब आप ऐसा करते हो तो फिर आपका मैनिफेस्टेशन नहीं कंप्लीट होता है। आपकी जो डेस्पिरेशन है वही ये बता रही होती है कि आप लगातार इतने टाइम तक उस चीज़ को करे जा रहे हो, करे जा रहे हो, करे जा रहे हो, तो फिर एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक सबकॉन्शियस को आपने फेलियर की आदत डाल दी है। सो बेहतर यही होगा कुछ टाइम रुको, उसको शांत करो, छोटा बना दो, डेस्पिरेशन, नेगेटिविटी सब कुछ को रिमूव करो एंड then फिर से रीस्टार्ट करो, बिल्कुल छोटे से से करो और अपने लिए उसको इतनी छोटी चीज़ बना करके रखो जैसे कि उससे छोटी कोई चीज़ तो आपकी लाइफ में है ही नहीं। और फिर आप देखना सारा डेस्पिरेशन चला जाएगा, सारी नेगेटिविटी चली जाएगी और वही चीज़ इतनी आसानी से Manifest हो जाएगी कि आप हो जाओगे हैरान। तो अगर आप भी ऐसी कुछ पर्टिकुलर चीज़ों के लिए या किसी एक पर्टिकुलर चीज़ के लिए बहुत टाइम से ट्राई कर रहे हो तो ये ट्राई करके देखो, आपका फेलियर भी आपकी सक्सेस में बदल जाएगा। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। Love you all, Tata.